Ola Electric ने पिछले साल 15 अगस्त को अपने आने वाली चार ElectricBike को शोकेस किया था। और ये जो ElectricBike थी ये प्रोटोटाइप्स थी, जिसमें से एक क्रूजर बाइक थी, एक थी एडवेंचर बाइक, तीसरा था रोडस्टर बाइक और चौथा था एक स्पोर्ट्स सेगमेंट की बाइक। और इन चारों प्रोटोटाइप्स में से एक बाइक अभी आने के लिए रेडी हो चुकी है और 2024 में ही हमें ये बाइक इंडियन मार्केट में देखने को मिल जाएगी, क्योंकि इस बाइक के रिलेटेड काफी सारा इंफॉर्मेशन Ola Electric की तरफ से आ चुका है। तो कैसा रहेगा ओला का ये ElectricBike, क्या रहेगा स्पेसिफिकेशंस, Features, सारा कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो पे एंड तक बने रहिए। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो ऐसे और नए वीडियोस के लिए चैनल को subscribe भी कर दें, ताकि आपको हमारे वीडियोस मिले सबसे पहले। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ओला की तरफ से आने वाला तीन ElectricBike का पेटेंट्स लीक हो चुके हैं और इन पेटेंट्स को देख के इस ElectricBike के बारे में काफी कुछ इंफॉर्मेशन पता चल रही है। और इस ElectricBike का नाम भी सामने आ चुका है और इस ElectricBike का नाम होने वाला है साइबर रेसर। तो हो सकता है साइबर रेसर के नाम से ही इस ElectricBike को इंडियन मार्केट में लॉन्च किया जाए, या फिर हो सकता है इस नाम को चेंज भी किया जा सकता है बाद में। तो बेसिकली इस बाइक के तीन वेरिएंट्स आपको देखने को मिल जाएगी। पहला रहेगा बेस वेरिएंट, दूसरा रहेगा मिड वेरिएंट और तीसरा रहेगा टॉप वेरिएंट। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें बेस वेरिएंट की, तो इसका लुक्स एंड डिजाइन थोड़ा सा बेसिक स्टाइल का होने वाली है, साथ ही थोड़ा सा लो बजट कंपोनेंट्स भी यूज किया जाएगा इस ElectricBike में। और ये जो बेस वेरिएंट है यहाँ पे आपको एक BLDC मोटर देखने को मिलेगा, बाकी दूसरे जो वेरिएंट्स है वहाँ पे आपको मिड ड्राइव मोटर देखने को मिल जाएगी। साथ ही बेस वेरिएंट के अंदर आपको जो टायर्स मिलने वाली है वो थोड़ा सा पतले मिलने वाले हैं। साथ ही ब्रेकिंग सिस्टम आप देख सकते हो कि सामने की तरफ डिस्क ब्रेक है और पीछे की तरफ क्योंकि BLDC मोटर लगा हुआ है तो वहाँ पे आपको ड्रम ब्रेक ही देखने को मिलेगा। साथ ही आपको इसका जो सीट है ये सिंगल सीट देखने को मिलेगा, कोई भी स्प्लिट टाइप सीट देखने को नहीं मिलेगा। सस्पेंशन सेटअप की बात करें तो फ्रंट में आपको मिल जाएगा डुअल टेलीस्कोपिक सस्पेंशन और पीछे की तरफ आपको मिल जाएगा डुअल शॉक एब्जॉर्बर्स। और जो स्विंग आर्म है ये भी आपको एक नॉर्मल सा मिलने वाली है। तो बेसिकली देख के ये लग रहा है कि ये जो डिजाइन है ये काफी सिंपल टाइप का रहने वाली है। जो बेस वेरिएंट है इसको बजट को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है और इसका लुक्स एंड डिजाइन जो कंपोनेंट्स वगैरह यूज किया जा रहा है उसको देख के लग रहा है कि ये जो ElectricBike है ये एक लाख रुपए के आसपास आपको देखने को मिल सकती है। चलिए अब अगर बात करें मिड वेरिएंट के बारे में, तो मिड वेरिएंट का जो लुक्स एंड डिजाइन है वो बेस वेरिएंट के मुकाबले थोड़ा सा प्रीमियम आपको देखने को मिलेगा। इसमें जो मोटर मिलने वाली है ये एक मिड ड्राइव मोटर मिलने वाली है। साथ ही इसमें जो टायर्स वगैरह है वो थोड़ा सा चौड़े साइज के मिलने वाले हैं और जो बॉडी पार्ट्स जो लगा हुआ है इस बाइक में ये थोड़ा सा प्रीमियम आपको देखने को मिलेगा। साथ ही जो बैटरी का कंपार्टमेंट है वो भी थोड़ा सा बड़ा देखने को मिलेगा अगर हम लोग कंपेयर करें बेस वेरिएंट के साथ। साथ ही ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो आगे और पीछे दोनों व्हील्स में आप देख सकते हो कि डिस्क ब्रेक लगा हुआ है। और सस्पेंशन सेटअप की बात करें तो फ्रंट में आपको मिल जाती है डुअल टेलीस्कोपिक सस्पेंशन और रियर में आपको सिंगल मोनोशॉक सस्पेंशन दिया गया है। लेकिन यहाँ पे भी आपको सिंगल सीट देखने को मिल रही है, कोई भी स्प्लिट सीट का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा इस मिड वेरिएंट के अंदर। साथ ही इस बाइक का जो स्विंग आर्म है ये भी काफ़ी ज़्यादा मजबूत लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा बड़ा साइज का स्विंग आर्म आपको इस बाइक में मिल सकती है। चलिए अब अगर बात करें इस बाइक का टॉप एंड वेरिएंट की, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो टॉप एंड वेरिएंट है ये काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है अगर हम लोग लुक्स एंड डिजाइनिंग की बात करें। इसका जो टायर साइज है ये मिड वेरिएंट से भी ज़्यादा चौड़ा आपको देखने को मिलेगा। साथ ही ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो फ्रंट में आपको डुअल डिस्क ब्रेक्स देखने को मिल सकती है और रियर में आपको सिंगल डिस्क ब्रेक देखने को मिल सकती है। साथ ही इस टॉप एंड वेरिएंट में जो कंपोनेंट्स वगैरह यूज किए गए हैं और भी ज़्यादा प्रीमियम और भी ज़्यादा मजबूत आपको देखने को मिल सकती है। साथ ही आपको इस बाइक में clip on handle bar, split seats, इसके अलावा रेंज भी आपको इस टॉप एंड वेरिएंट में काफ़ी ज़्यादा मिलने वाली है अगर हम लोग कंपेयर करें मिड वेरिएंट या फिर बेस वेरिएंट के साथ, क्योंकि बैटरी कंपार्टमेंट इस टॉप एंड वेरिएंट में काफ़ी ज़्यादा बड़ा दिया गया है अगर हम लोग कंपेयर करें मिड वेरिएंट या फिर बेस वेरिएंट के साथ। साथ ही हो सकता है जो लीक्स निकल के आ रही है उसके अकॉर्डिंग ये जो टॉप एंड वेरिएंट है इसमें आपको एबीएस का भी ऑप्शन देखने को मिल सकती है। और इस टॉप एंड वेरिएंट में Features के मामले में भी काफ़ी ज़्यादा Features दिया जाएगा। अभी तक Ola Electric की तरफ से कुछ ऑफिशियल सामने नहीं आई है कि क्या कुछ Features आपको इस बाइक में मिलने वाली है। तो यही था ओला की तरफ से आने वाला साइबर रेसर ElectricBike के बारे में कुछ डिटेल्स। वैसे आपको ये ElectricBike कैसी लगी कमेंट पे ज़रूर बताइए, और अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी करके जाइए। मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.